नमस्कार दोस्तों, Income Tax Department की ओर से जब किसी असेसी को नोटिस भेजा जाता है और पर्टिकुलरली जब सेक्शन 148 का नोटिस आता है जिसमें यह कहा गया हो कि आपने फलां असेसमेंट ईयर के अंदर इतना पैसा नकद जमा कराया, तो असेसी जिसके पास ऐसा नोटिस आया उसके कान खड़े हो जाते हैं कि अरे Income Tax Department को कैसे पता चला कि मैंने इतना कैश जमा कराया और अब ये कैश जो मैंने जमा कराया है उसके संदर्भ में Income Tax Department मेरे से क्या इंफॉर्मेशन मांगेगा, मैं इसको कैसे प्रूव करूंगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट असेसी को फेस करना पड़ेगा और उसे Income Tax Department को संतुष्ट करना पड़ेगा कि असेसी ने जो कैश जमा कराया वो कैश उनके जेन्युइन सोर्सेज से था। तो मुझे लगा कि इस विषय पर कुछ क्लैरिटी असेसीज at large के लिए और दी जाए या और अच्छे तरीके से उनको यह एस्पेक्ट समझाया जाए कि यदि आपने किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में बैंक में ह्यूज अमाउंट ऑफ कैश जमा करा रखा है और वो ह्यूज अमाउंट ऑफ कैश अब Income Tax Department के राडार पे आ चुका है, तो आप उसका जवाब कैसे दाखिल कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों आपके साथ इसी महत्वपूर्ण विषय पर एक डिस्कशन लेकर के आगे चलता हूं। तो दोस्तों कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके साथ शुरू में रखे, कुछ क्वेश्चन और स्पेसिफिक रूप में आपके सामने रखता हूं कि whether cash deposit is a sin, क्या अपने खाते में नकद जमा करा देना एक अपराध है क्या? अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा नहीं सर, अपराध तो नहीं है, पर आप जवाब देने में सक्षम होने चाहिए कि वो कैश का स्रोत क्या है। दूसरा प्रश्न, how much cash can be deposited in a bank account? बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत सारी वीडियोस भी यूट्यूब पर देखने को मिलती है कि आप कितना कैश जमा करा सकते हैं बैंक अकाउंट में। मेरा एक आंसर तो होगा सर कि आप कैश जमा ही ना कराएं, सबसे बढ़िया राय है। लेकिन आप बोलेंगे कि नहीं सर, ऐसा तो कैसे होगा भाटिया जी, मैंने कैश जमा करा लिया है। तो कितना जमा करा सकते हैं? मैं फिर कहूंगा कोई लिमिट नहीं है, आप कितना भी कैश जमा कराएं, आपके पास में अगर सोर्स एक्सप्लेनेबल है तो कोई टेंशन नहीं है। और अगर आप कैश जमा कराते हैं और आपका सोर्स एक्सप्लेनेबल नहीं है, यानी आप सोर्स का स्पष्टीकरण नहीं दे सकते, then you are in problem. तीसरा प्रश्न, whether cash deposit blindly attracts tax liability, क्या आपने कोई भी कैश जमा करा दिया तो क्या सीधे Income Tax Department उसको जोड़ देगा? तो मेरा फिर आंसर होगा कि नहीं सर, अगर आप कैश का स्रोत प्रॉपरली एक्सप्लेन कर देंगे तो Income Tax Department आपको परेशान नहीं करेगा, या करेगा भी असेसिंग ऑफिसर के ऑर्डर में जोड़ देगा तो आप अपील में हो सकता है जीत के आ जाए। लेकिन यह नहीं माना जा सकता कि कैश जमा होना खाते में सीधे सीधे टैक्स लायबिलिटी अट्रैक्ट करता है। मेरा फिर उत्तर यही है कि आप अगर एक्सप्लेन कर पाएंगे अपने कैश को प्रॉपरली तो आप बच जाएंगे, और अगर आप प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे कैश के स्रोत को तो ऐसी परिस्थिति में आप पर टैक्स लगना निश्चित है।
अब एक महत्वपूर्ण पक्ष आपके सामने रखता हूं sir, what could be the sources of cash deposit. मेरा इस वीडियो का तात्पर्य ये नहीं है कि आपसे कैश पर क्वेश्चन पूछा तो जो मैं यहां पर स्रोत दे रहा हूं वो स्रोत आप बता दीजिए, ये तो गलत होगी बात। सही बात आपके सामने ये रखना चाहता हूं कि आपको पता है कि आपकी वास्तविक स्टोरी क्या है, और मैं जो यहां कुछ उदाहरण रख रहा हूं उनमें से कोई एक उदाहरण आपके केस में हो सकता है लागू हो। अब आपका कर्तव्य ये बनता है कि आप अपने कैश के सोर्स को प्रॉपरली, कैश के स्रोत को प्रॉपरली Income Tax Department को न केवल बताएं बल्कि एस्टेब्लिश करें। अगर आप एस्टेब्लिश कर देंगे तो आपका जो Income Tax Department कैश जमा को इनकम मानना चाहता है, हो सकता है वो एडिशन ना हो। और अगर आप प्रॉपरली एक्सप्लेन करने के बावजूद प्रूव नहीं कर पा रहे तो आपका एडिशन होना निश्चित है। जैसे कि, कि आपके कैश के डिपॉजिट का एक मूल स्रोत तो है आपकी आय। अब आय दो तरीके की हो सकती है, टैक्स पेड, मान लीजिए एक सैलरीड पेड एम्प्लॉय है, उनकी पंद्रह लाख की तनख्वाह है, वो समय समय पर खाते से हर महीने लगभग पचास हजार साठ हजार निकालते हैं। मार्च महीने में उनके पास में कैश पड़ा था एक लाख रुपए, उन्होंने वो कैश जमा करा दिया। तो Income Tax Department को वो ये एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हाँ साहब, मैंने अप्रैल से लेकर के और फरवरी महीने तक हर महीने पचास हजार के हिसाब से टोटल अमाउंट से फॉर एग्जांपल ग्यारह महीने के लिए पांच लाख पाँच पचास हजार निकाल लिया, मैंने इसमें से घर के खर्चे भी किए। अब मेरे पास में कोई साल के एंड में एक लाख का सरप्लस था, मैंने कैश जमा करा दिया। मुझे लगता है इस तरीके का एक्सप्लेनेशन माने जाने योग्य हो। एग्जम्प्ट इनकम थी, बहुत से लोग एग्रीकल्चर इनकम कमाते हैं और वो एग्रीकल्चर इनकम से उनको एग्जम्प्ट इनकम होती है क्योंकि agriculture income by default taxable नहीं है हमारे देश में। तो आपने बोला साहब मेरे को एग्रीकल्चर करने से, से चार लाख रुपए की आय हुई, मैंने वो चार लाख नकद जमा कराया। तो Income Tax Department मान सकता है कि okay that four lakh rupees is the source of the agriculture income, पर आप ये भी तो प्रूव करिए कि क्या वास्तव में एग्रीकल्चर थी। अगर आप ये प्रूव करेंगे तो Income Tax Department आपके इस लॉजिक को मानेगा। गिफ्ट्स, बहुत सी बार हमें कैश में उपहार आ जाते हैं कि मुझे किसी रिश्तेदार ने, माताजी ने, पिताजी ने, इन लॉज ने पचास हजार लाख रुपए का कोई गिफ्ट किया, या बहुत से अलग-अलग जनों ने गिफ्ट किया, मैंने वो गिफ्ट अपने खाते में कैश जमा करा दिया। आप एफिडेविट्स के थ्रू प्रूव करिए और ये भी प्रूव करिए कि जो गिफ्ट देने वाला था उसके पास में ऐसा नकद में गिफ्ट देने के स्रोत थे। आप अगर ये नहीं प्रूव कर पाएंगे फिर Income Tax Department आपकी बात नहीं मानेगा, एडिशन कर देगा। लोन, बहुत से लोग बोलते हैं सर मैंने तो नकद लोन ले लिया था और वो नकद लोन मैंने खाते में जमा करा दिया। सर अगर आप नकद लोन लेते हैं ना किसी व्यक्ति से बीस हजार या उससे ज्यादा, तो उतने अमाउंट की पेनल्टी है। तो अगर आप ये कह रहे हैं Income Tax Department को कि मैंने फला व्यक्ति से दो लाख रुपए नकद लिए थे और या मान लीजिए पचास हजार रुपए नकद लिए थे और वो नकद लोन लिया था और मैंने खाते में वो लोन जमा करा दिया, तो डिपार्टमेंट आपकी इनकम में तो नहीं जोड़ेगा उस पैसे को, लेकिन वो पचास हजार रुपए की पेनल्टी लगा देगा क्योंकि आपने बीस हजार या उससे ज्यादा का लोन नकद ले लिया। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट अंडरस्टैंडिंग इस वीडियो से आपको कैप्चर करनी चाहिए।
इनहेरिटेड मनी, बहुत सी बार ऐसा होता है सर कि हमने बोला सर मेरे पिताजी ने पैसा कुछ रखा हुआ था, अनफॉर्चुनेटली उनका देहांत हुआ, उनके देहांत के बाद मेरे को ये पैसा अपने खाते में जमा कराना पड़ा, या माताजी से ऐसा पैसा मिला, किसी भी प्रकार से inherited money. Income tax department sir inherited money को कैश जमा कराने में आपत्ति करेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब आप कैसे प्रूव करेंगे सर देखिए उन व्यक्ति ने गिफ्ट, उन व्यक्ति ने एक विल लिखी, विल में लिखा कि हाँ इतना कैश मैं छोड़े जा रहा हूं, ये मेरे बेटे का होगा। ये प्रूव करना बड़ा मुश्किल है। तो मैं ये तो नहीं मना कर रहा कि inherited money can't be deposited in cash, पर आप प्रूव करने की पोजीशन में हो कि हाँ जिस व्यक्ति ने ये पैसा दिया है उनके पास में ये कैश था at the time of death, तब आपकी बात में कोई लॉजिक डिपार्टमेंट मान सकता है। और देखिए सर कुछ और स्रोत हो सकते हैं। सेल ऑफ रियल एस्टेट, बहुत से लोग बोलते हैं सर मैंने प्रॉपर्टी बेची थी वहां से मुझे नकद आया। सर फिर आपको बोल रहा हूं बीस हजार रुपए या उससे अधिक की संपत्ति रियल एस्टेट नकद नहीं बेची जा सकती। तो हो सकता है आप रियल एस्टेट बेचने का प्रूफ दे दें, आप नकद प्रूव कर दें तो Income Tax Department आपको हो सकता है इनकम में जोड़ने से छोड़ दे, लेकिन पेनल्टी लगा दे जितनी अमाउंट की आपने प्रॉपर्टी नकद बेचना बचाई, बेचना बताई बीस हजार या रुपए या उससे ज्यादा की। तो ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मेरी इन बातों का तत्व ये है सर कि आप समझिए कि आप जो कैश का स्रोत एक्सप्लेन कर रहे हैं आप उसमें कितना मजबूती से खड़े हैं कि हाँ सर मैं बच जाऊंगा, या आपको दिख जाना चाहिए कि सर यहां पर अब मेरे पास में कोई उपाय नहीं है, मुझे टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी देनी पड़ेगी। सेल ऑफ ज्वेलरी, बहुत से लोग बोलते हैं सर एंसेस्ट्रल ज्वेलरी थी उस पर मैंने कैश में बेचा, कैश जमा कराया, तो सर क्या ज्वेलरी बेचने पर आपने कैपिटल गेन टैक्स दिया? ये भी तो एक पॉइंट Income Tax Department देखेगा। Withdrawal from other bank account, ये एक अच्छा लॉजिक हो सकता है कि आपके दो खाते हैं, से एक एसबीआई में है एक पीएनबी में है, आपने एसबीआई के खाते से लगातार विड्रॉ करते गए कैश और पीएनबी में जमा कराए, आप प्रूव करिए आपकी स्टोरी Income Tax Department मान सकता है। Previous withdrawal from your own bank account, कि आपने मान लीजिए बहुत से लोग बोलते हैं भाटिया जी मैंने तीन साल पहले कैश विड्रॉ किया था दस लाख, तीन साल बाद मैंने वही दस लाख रुपए जमा करा दिया। सर इस तरीके के लॉजिक को Income Tax Department नहीं मानता, क्योंकि तीन साल आप कैश लेकर के बैठे कहाँ रहे, इस दौरान नोटबंदी भी तो आई थी, तो क्या आपने नोट अदला बदली की? ये भी तो एक क्वेश्चन है जो समझना चाहिए। आप कह सकते हैं कि सर मेरा कैश का स्रोत मेरी नकद आय है, सैलरी से आने वाली, रेंट से आने वाली, बिजनेस से आने वाली, या कोई प्रोफेशन जो मैं परस्यू करता हूं उससे आने वाली, पर क्या आपने इस तरीके के सोर्सेस को रिटर्न में ऑफर किया है? अगर आप ये कहानी इस प्रकार से अपनी सही रूप से एस्टेब्लिश कर पाएंगे तभी आपको कोई एडिशन जो CashDeposit का है वो बच सकता है।
तो दोस्तों, मैं समझता हूं कि CashDeposit के सोर्स को एक्सप्लेन करना एक असेसी के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं। तो मेरी एडवाइस है कि सबसे पहले आपकी ट्रू स्टोरी क्या है आप उसको एनालाइज करिए। उस ट्रू स्टोरी पर आप अपने टैक्स एडवोकेट, अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट का फीडबैक लीजिए कि मैं इस स्टोरी को, अपनी कहानी को कैसे एस्टेब्लिश कर सकता हूं और इस कहानी को एस्टेब्लिश करने के बावजूद मुझे क्या टैक्स के कॉन्सिक्वेंसेज या पेनल्टी कॉन्सिक्वेंसेज फेस करने पड़ेंगे। मेरी ये वीडियो सर आपको बचा लेगी 100%, मैं ये गारंटी नहीं दे सकता, पर मेरा कर्तव्य बनता है कि एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट मैं असेसीज at large के नॉलेज के लिए बात करूं कि उनका ज्ञान वर्धन हो इस वीडियो से कि वो अपने केस को प्रॉपरली इवेल्युएट कर पाए और कहां वो बच सकते हैं और कहां वो नहीं बच सकते, ये समझ करके उनका proper action IncomeTax Department के साथ इंटरेक्शन के रूप में बने। So I hope my dear friends this video would be useful to you. Thank you very much for being with me. Wishing you all the best. जय हिंद।